हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि Ugc Net Mass Communication में हमें सक्सेस पानी है तो कौन सी बुक हमें पढ़नी चाहिए, कौन से नोट्स हमें पढ़ने चाहिए ताकि हमारा जो स्कोर है काफ़ी अच्छा हो सके। दोस्तों वैसे तो अगर आप बाज़ार के अंदर देखोगे हर जगह काफ़ी तरह की बुक मिल देखने को मिल रही है, लेकिन हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी पढ़े कौन सी ना पढ़े। दोस्तों मेरे साथ भी यही हुआ था कि मैंने पता है दो तीन बुक ले आया मैं, और आके जब देखा मैंने तो उन सभी में क्या था कि सेम ही मैटर था, यानी कि उन्होंने एक दूसरे की कॉपी की हुई थी। तो ये प्रॉब्लम भी हमारे साथ काफ़ी आती है कि हम बुक उठा के ले आते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता कि किस बुक में क्या मैटर दिया हुआ है, किसकी क्या खासियत है और क्या कमी है। तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखना, अच्छे से देखना, आपको अच्छे से हम बताएंगे कि कौन सी बुक आपको ख़रीदनी है और किस बुक में क्या कमी है, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। और दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। तो <coughs> तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं कि Mass Communication के लिए हमें कौन सी बुक पढ़नी है ताकि हमारा जेआरएफ या नेट क्लियर हो सके। दोस्तों जो सबसे पहली बुक आती है वो ये है अरिहंत की जनसंचार एवं पत्रकारिता। ये दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएगी, आप हिंदी और इंग्लिश किसी में भी ले सकते हैं। दोस्तों ये बुक काफ़ी अच्छी बुक बताई गई है और मैंने खुद खुद इसे पढ़ा है, बहुत ही अच्छी बुक है। लेकिन इसके अंदर काफ़ी लिमिटेशन भी है, वो लिमिटेशन मैं आपको बता देता हूँ ताकि आप किसी भी तरह से गुमराह ना हों। दोस्तों इसके अंदर क्या है कि वैसे तो काफ़ी अच्छी है, हर कॉन्सेप्ट क्लियर किया हुआ है इन्होंने, हर डेटा दिया हुआ है, लेकिन काफ़ी डेटा जो है इन्होंने गलत भी लिखा हुआ है। आप ये कह सकते हैं कि ये गलत नहीं, जैसे मिस प्रिंटिंग कहते हैं वो हो सकता है कि जैसे 1978 की जगह 1878 लिखा हुआ है, इस तरह की जो गलतियां हैं वो आपको इसमें देखने को मिल सकती है। और काफ़ी सारी गलतियां हैं, एक दो गलतियां नहीं है, मैंने हर जो, जो गलतियां हैं वो इसमें अंडरलाइन की हुई है। अभी शायद इसमें देखने को मैं आपको बताऊं तो थोड़ा नहीं मिलेगी, काफ़ी गलतियां हैं। मैं आपको दिखाऊंगा, अगली वीडियो में दिखाऊंगा कि कहाँ पे क्या गलती है, क्या आना चाहिए। तो आप ये बुक जब भी आप ये बुक पढ़े तो वो ध्यान से पढ़ना है कि कौन सा डेटा क्या दिया हुआ है, और थोड़ा अलर्ट, कहने का मतलब कि अलर्ट होके पढ़ना है हमें। ऐसा नहीं है कि जो दिया बस उस पर आँख बंद करके उस पर विश्वास कर लिया, बस थोड़ा सा देखना भी हाँ क्या ये रियल में सही है या कैसा है। ठीक है, कुल मिला के ये अच्छी बुक है, ऐसी बात नहीं है, काफ़ी अच्छी बुक है, इसमें काफ़ी हेल्प हमें मिलेगी। तो आप ये बुक ले लीजिए तैयारी के लिए। अब अगली जो बुक आती है दोस्तों वो मैं आपको बताता हूँ, अगली बुक ये है ट्रूमैन की है दोस्तों, UGC net UGC NET SLET mass communication and journalism, ठीक है। ये काफ़ी अच्छी बुक है ये भी। और इसकी ये जो बुक है ये इंग्लिश के अंदर दी दी हुई है, प्योर इंग्लिश के अंदर। और इसके अंदर थोड़ी जो लिमिटेशन मेरे को लगी कि इसके अंदर जो पैटर्न है वो थोड़ा ओल्ड पैटर्न दिया हुआ है। और इसका जो एडिशन है ये इसने इन्होंने तो लिखा हुआ है 2017 का एडिशन लिखा हुआ है, लेकिन मैंने इसमें पढ़ा है, देखा है कि इसके जो एमसीक्यू वगैरह दिए हैं वो थोड़े ओल्ड पैटर्न के दिए हुए हैं, वो अभी वैसे नहीं आते। लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो अच्छी बुक है ये और काफ़ी हेल्पफुल है। इसके अंदर जो अरिहंत के अंदर जो बात दी है वो इसके अंदर थोड़ी डिफरेंट है, थोड़ी अलग बात दी है, यानी कि जो कॉन्सेप्ट है, जो चीज़ें हैं, थोड़ा सा अलग है इसके अंदर। ये काफ़ी हेल्पफुल है, आप इसे ले सकते हो। और दोस्तों जो भी मैं बुक बता रहा हूँ उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, आप वहाँ से बुक्स वगैरह ख़रीद सकते हैं। और इसके अंदर अगर हम और वो उसकी कमियां की बात करें तो थोड़ी बहुत कमियां वही है कि इसके अंदर काफ़ी वो मिसप्रिंट होया हुआ है, कई जगह मिसप्रिंट है, यानी कि गलत छपा हुआ है। तो उसे आप कुछ भी मान लो कि प्रिंटिंग के दौरान गलती हो गई या कैसे भी हो गई, तो क्या है कि आप कोई भी बुक पढ़ो उसे अलर्ट होके पढ़ना है कि क्या दिया हुआ है, क्या होना चाहिए, रियल में क्या है, तो थोड़ा अलर्ट होने की हमें ज़रूरत है। अब दोस्तों अगली जो बुक आती है ये काफ़ी जानी मानी बुक है, केवल जे कुमार की बुक है। और ये एक Mass Communication इन इंडिया बहुत पॉपुलर बुक है। Mass Communication के अंदर ये पढ़ना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। और इसके अंदर से कई क्वेश्चन हैं जो आए हैं पीछे, तो वो दोस्तों हम आपको सभी बता देंगे कि कौन से क्वेश्चन है, कहाँ से उठ रहे, कौन सी बुक से कितने क्वेश्चन आए हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों मैंने एनालाइज किया कि कहाँ से क्वेश्चन उठ रहे हैं, तो हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। दोस्तों इसके अंदर ये जो है, पहले क्या था कि ये केवल इंग्लिश के अंदर आती थी, लेकिन अब ये हिंदी में भी आने लगी है। मैंने इसका हिंदी वर्जन अभी मंगवाया है, तो आप जो भी चाहे, हिंदी लेना चाहे, इंग्लिश लेना चाहे, कौन सा भी वर्जन इसका ले सकते हैं और अपनी स्टडी कर सकते हैं। अब देखिए अगली जो बुक आती है हमारी, अगली बुक है दोस्तों आर गुप्ता की। ये है यूजीसी नेट जनसंचार एवं पत्रकारिता पिछले प्रश्न पत्र हल सहित। दोस्तों ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बुक है, क्योंकि इसके अंदर दो हज़ार हाँ दो हज़ार बारह से लेकर एक मिनट, हाँ 2012 से लेकर अभी तक के क्वेश्चन पेपर दिए हुए हैं और इसने सॉल्व करके दिए हुए हैं। और एक और सबसे ख़ास बात इस बुक की मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर क्या है कि आपको Mass Communication और ये देखिए प्रश्न पत्र एक दो तीन, यानी कि तीनों पेपर है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। पहले दो पेपर होते थे ना जो मेन सब्जेक्ट होता था, यानी कि सारे फर्स्ट और सेकंड थर्ड तीनों पेपर इसने दिए हुए यहाँ पे। और जो Mass Communication है स्पेशल, उसके जो क्वेश्चन पेपर है वो हल करके दिए, सॉल्व करके दिए हुए हैं, उसकी एक्सप्लेनेशन हम पढ़ सकते हैं। ये देखिए इनकी एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ये उन्होंने दी हुई है। दोस्तों अगर हम इसकी लिमिटेशन की बात करें तो <clears throat> इसमें लिमिटेशन कुछ ज़्यादा नहीं है। इसके अंदर अगर देखा जाए तो थोड़ी सी माइनर सी लिमिटेशन यही है कि हर जो क्वेश्चन है उसका एक्सप्लेनेशन नहीं दिया। कई क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जिनका एक्सप्लेनेशन लेने के लिए आपको कोई और बुक पढ़नी पड़ सकती है, इंटरनेट पे जाना पड़ सकता है। और दोस्तों ये है कि <clears throat> अगर आपको नेट या जेआरएफ क्लियर करना है तो किसी एक बुक के सहारे आप नेट जेआरएफ क्लियर नहीं कर सकते। इसके लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट बुक पढ़नी पड़ सकती है, अलग अलग कॉन्सेप्ट अलग अलग बुक में हो सकता है। तो दोस्तों मेनली ये जो चार बुक थी ये आपके बहुत इम्पोर्टेंट है, ये आप पढ़िए और इसमें से बहुत ज़्यादा आता है, ये आपको बता दूंगा। मैं आपको जो <clears throat> अभी तक के जितने भी क्वेश्चन पेपर आए उन सभी को एनालाइज किया है और मैं आपको विद लाइव दिखाऊंगा कि कौन सा पेपर कौन सी बुक से उठ रहा है, कौन सा कॉन्सेप्ट बार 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 कौन सा यानी कि क्वेश्चन है वो बार बार रिपीट हो रहा है, ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। और दोस्तों अगर आप ये सभी बुक्स ख़रीदना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है इनका, वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो नोट्स है वो भी हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल है, नोट्स भी हमें पढ़ने पड़ेंगे। मैं उन जो अगली वीडियो में आपको नोट्स बताऊंगा कि कौन से नोट्स आपको ख़रीदने हैं, कौन से नोट्स आपको लेने हैं, कौन सी बुक आपको पढ़नी है, जो छोटी लाइब्रेरी में बुक्स वगैरह होती है तो वो भी हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और उनमें भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी बुक में से कौन सा क्वेश्चन उठ रहा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।